नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यह बताने वाला हूं कि दिमाग से डर को कैसे निकालें, कौन सा रास्ता यूज करके हम अपने दिमाग से डर को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। दोस्तों, एक रियल एग्जाम्पल, एक रियल केस मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा, बहुत अच्छे से इसको समझिएगा। ये जो एग्जाम्पल है ये 25 ईयर ओल्ड, मतलब 25 साल का एक लड़का है, उसकी ये कहानी है। क्या कहानी है कि दोस्तों, इसके जो फादर है, फादर और तीन भाई है और उनके तीन, तीन भाई और चार बहनें हैं। इसके जो पिताजी हैं वो तीन भाई और चार बहनें हैं। और ये जो लड़का है ये भी क्या है कि ये भी तीन भाई और इनके भी क्या है, चार बहनें। तो इससे डर कैसे पैदा हो गया, अभी मैं आपको बता रहा हूं, समझिएगा कि क्या प्रॉब्लम हुई जिसकी वजह से यहां पर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, फियर क्रिएट हो गया। जो इसके फादर के जो सेकंड नंबर वाले जो भाई है, सेकंड नंबर वाले, उनका आज से पंद्रह साल पहले, उनका आज से पंद्रह साल पहले एक्सीडेंट हो गया था और एक्सीडेंट के अंदर वो एक्सपायर हो गए। आज से पंद्रह साल पहले एक्सीडेंट हुआ और एक्सीडेंट की वजह से वो क्या हो गए, एक्सपायर हो गए, उनकी डेथ हो गई। तो ये जो लड़का है इसने इस चीज को अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया। मिस्टेक कौन सी की है यहां पर, इसने इसको अपने ऊपर क्या कर लिया, जनरलाइज कर लिया। सबसे पहली मिस्टेक, मतलब ये जो कॉग्निटिव जो मिस्टेक हुई है कॉग्निशन के अंदर, यहां पर जो कॉग्निशन के अंदर जो मिस्टेक हुई वो मिस्टेक क्या किया, इसने इस चीज को अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया कि मेरे फादर और तीन भाई थे और चार बहनें थी, हम भी तीन भाई और चार बहनें हैं। मेरे फादर का जो सेकंड नंबर वाला जो भाई है वो एक्सपायर हो गया एक्सीडेंट से, मैं भी क्या हूं, सेकंड नंबर पे हूं, मैं भी सेकंड नंबर पे हूं, दूसरे नंबर पर हूं, तो मैं भी क्या हो जाऊंगा, एक्सपायर हो जाऊंगा, मेरा भी क्या हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो उन्होंने इस चीज को अपने ऊपर क्या कर लिया, जनरलाइज कर लिया। मतलब जो एक इमेजिनरी जो घटना थी, मतलब जो यहां पे इनके साथ तो ये रियल थी, लेकिन मेरे साथ होगा नहीं होगा, ये मैंने क्या कर लिया, अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया। मतलब एक जो मेरे खुद से रिलेटेड जो एक विचार है, जो काल्पनिक विचार है कि मेरा भी एक्सीडेंट हो जाएगा, ये कल्पना है, मैंने क्या किया कि अपने ऊपर उसको जनरलाइज कर लिया। अच्छा, ये तो थी मेरी पहली मिस्टेक, ये तो क्या था, मेरे कॉग्निशन के अंदर पहली मिस्टेक थी। डिस्टॉर्टेड कॉग्निशन मैंने यूज किया, डिसफंक्शनल जो कॉग्निशन है, डिसफंक्शनल जो थॉट है मैंने यहाँ पे यूज किया। दूसरी जो मिस्टेक यहाँ पे क्या थी, दूसरी मिस्टेक ये थी कि जैसे ही इसको जनरलाइज किया, दिमाग में एक ख्याल आना शुरू हुआ कि मैं भी एक्सपायर हो जाऊंगा, मेरी भी डेथ हो जाएगी। तो फिर इन्होंने दूसरी जो मिस्टेक की, वो मिस्टेक की इन्होंने एस्केप करने की। दूसरी जो इन्होंने मिस्टेक क्या की, एस्केप करने की मिस्टेक की, भागने की मिस्टेक की। अच्छा, ये मिस्टेक कौन सी थी इनके? बिहेवियर की मिस्टेक थी। ये इनके कौन सी मिस्टेक है? बिहेवियर की, भागने की। किन चीजों से वो भाग रहे थे? बेसिकली वो जो सड़क के ऊपर अगर कहीं पर चल रहे थे, पहले वो आराम से मस्ती से जा रहे थे, जैसे ही उन्होंने ये बात सुनी कि पंद्रह साल पहले उनके जो सेकंड नंबर के जो चाचा थे वो एक्सपायर हो गए और मैं भी सेकंड नंबर पे, उन्होंने अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया कि मैं भी एक्सपायर हो जाऊंगा। तो जो सड़क पे अगर कोई गाड़ी आ रही है तो उनको ये लगता है कि ये गाड़ी से उनका क्या हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो उन्होंने रोड से भागना शुरू कर दिया। रोड पे कोई भी गाड़ी आती थी ना, तो यहां पर दिमाग में जो कंक्लूजन बनता है, अब दिमाग में यही कंक्लूजन बनता है कि वो जो गाड़ी आ रही है ना वो मुझे मारने के लिए आ रही है, मेरा एक्सीडेंट ही होगा उस गाड़ी से। तो उन्होंने धीरे धीरे क्या किया कि रोड से भागना शुरू कर दिया। रोड पे जाते ही नहीं थे। अगर घर वाले उनको गाड़ी के अंदर बिठा के लेके जाते तो ये देखते कि नहीं बाकी वाले तो सेफ्टी है, बाकी वाले तो बच जाएंगे, मैं नहीं बचूंगा। वो गाड़ी से उतर के भागने लग गए। धीरे धीरे इन्होंने लोगों से इंटरेक्ट करना बंद कर दिया, लोगों से मिलना बंद कर दिया, अपने आप को पूरी तरह से घर के कमरे के अंदर क्या कर लिया, कैद कर लिया। अब दोस्तों यहां पर जो ये दूसरी मिस्टेक थी एस्केपिज्म वाली, दोस्तों जब हम किसी भी चीज से एस्केप करते हैं, जब आप एस्केप करते हो तो एस्केपिज्म से आपके दिमाग के अंदर जो थॉट आता है ना वो एक काल्पनिक थॉट होता है। हमारे दिमाग में जो थॉट आता है वो एक काल्पनिक थॉट आता है। एस्केपिज्म से हमारा उस थॉट के ऊपर एक्शन कैसा है, आप उस थॉट को किस तरह से लेते हो, आप कैसे उसको डील करते हो, उसी के ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपका माइंड उस थॉट को कैसे कंसीडर करेगा। अगर आपने एस्केप कर लिया इस थॉट के अकॉर्डिंग, तो आपका माइंड उस थॉट को क्या कंसीडर करने लग जाता है, रियल कंसीडर करने लग जाता है। मतलब एक इमेजिनरी जो थॉट है वो आपका माइंड उसको क्या कंसीडर करने लग जाता है, रियल कंसीडर करने लग जाता है। फिर हमें क्या होने लग जाता है, डर लगने लग जाता है, बहुत ज्यादा घबराहट होने लग जाती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर इस डर को कैसे निकालें, तो सर मैंने तो ये तरीका ढूंढ लिया कि मैं सड़क पे ही नहीं जाता, मैं तो रोड पे ही नहीं जाता। उससे आपका डर और बढ़ेगा। आपने अपना एक कंफर्ट जोन क्रिएट कर लिया कि ठीक है घर पे कोई सड़क नहीं, घर के अंदर मेरे से कोई सड़क नहीं जा रही, कोई गाड़ी मेरे घर के अंदर नहीं आ रही, कोई गाड़ी मेरे कमरे के नहीं अंदर नहीं आ रही, तो मैं सुरक्षित हूं। ये मेरा एक कंफर्ट जोन बन गया। लेकिन इस कंफर्ट जोन से जो लाइफ की, जो डे टू डे लाइफ की जितनी भी चीजें हैं वो फिर मैं चीजें नहीं कर पाऊँगा। तो ये जो कंफर्ट जोन है फिर मेरे लिए भी प्रॉब्लमेटिक है, मेरी फैमिली के लिए भी प्रॉब्लमेटिक है। तो फिर क्या किया जाए? सर मेरे दिमाग में विचार आता ना, मैं तो उन दिमाग में विचारों को हटाने की कोशिश करता हूँ। सर कोई ऐसा कोई तरीका है, वो जैसे मुझसे डिस्कस कर रहे थे कि दिमाग का ऑपरेशन हो जाए और इस थॉट को निकाल दिया जाए, ऐसा कोई ऑपरेशन भी नहीं है कि इस थॉट को दिमाग से निकाल दिया जाए। बेसिकली हम जो मिस्टेक कर रहे हैं ना, उस मिस्टेक के कारण ही ये सारा मामला गड़बड़ हो रहा है। उनको हर वक्त क्या रह रही है, एंजाइटी रह रही है। क्यों? क्योंकि एक इमेजिनरी थॉट, एक काल्पनिक विचार है, वो किसमें कन्वर्ट हो गया, रियलिटी के अंदर कन्वर्ट हो गया। और रियलिटी के अंदर कन्वर्ट किसने किया? हमने खुद ने किया है कन्वर्ट। तो हमने खुद ने इस मिस्टेक को किया है। और अगर हम इस डर से बाहर आना चाहते हैं, इस पैनिक से बाहर आना चाहते हैं, इस एंजाइटी से बाहर आना चाहते हैं, अपने दिमाग को डर से फ्री करना चाहते हैं, मुक्त करना चाहते हैं, तो उसका रास्ता भी हमें ढूंढना पड़ेगा। जो मिस्टेक्स हमने की है ना, उन मिस्टेक्स को हमें करेक्ट करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा। और कोई तरीका नहीं है इस दुनिया के अंदर, और कोई तरीका नहीं है इस दुनिया के अंदर अपने दिमाग से विचार को निकालने का, विचार को हटाने का, अपने दिमाग से डर को निकालने का। वो तरीका क्या है? जिस मिस्टेक से आप अभी प्रॉब्लम में गए हो ना, अगर मान लीजिए कि आप किसी प्रश्न को सॉल्व करने के लिए गलत फॉर्मूला यूज कर रहे हो, तो उससे आंसर भी तो गलत ही मिलेगा ना। सही आंसर कहाँ से मिलेगा उससे? तो अगर हम सही आंसर चाहते हैं तो फॉर्मूला भी सही यूज करना पड़ेगा। लेकिन हम कह रहे हैं नहीं नहीं सर आंसर तो सही आना चाहिए, फॉर्मूला वही यूज करेंगे, मतलब जो हम कर रहे हैं हम करेंगे तो वही, लेकिन डर नहीं लगना चाहिए, तो कैसे हो सकता है? जिन चीजों से आपका डर बढ़ा है ना, अगर आप उन चीजों को करते रहोगे तो आपका डर कभी भी नहीं हटेगा, आपके दिमाग से डर कभी भी नहीं निकलेगा, उल्टा और डर बढ़ता चला जाएगा। तो हमें अपने तरीकों को चेंज करना पड़ेगा, अपने तरीकों को बदलना पड़ेगा। अच्छा, हमने जो मिस्टेक की है ना, उस मिस्टेक को भी सही करना पड़ेगा। कौन सी मिस्टेक्स हमने की है? एक तो हमने गड़बड़ की हमारे कॉग्निशन के अंदर, कि हमने इस चीज को अपने ऊपर क्या कर लिया, जनरलाइज कर लिया। दूसरी मिस्टेक हमने कौन सी की, अपने बिहेवियर के ऊपर, मतलब हमने स्केप करना स्टार्ट किया। तो एक तो हमें अपने कॉग्निशन को सही करना है, दूसरा हमें अपने बिहेवियर को सही करना है। अगर हमारा कॉग्निशन और हमारा बिहेवियर अगर सही नहीं होगा तो दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है, ऐसा कोई सा भी तरीका नहीं है जो आपको इस प्रॉब्लम से क्या कर देगा, फ्री कर देगा। तो क्या यूज करना है यहाँ पर? यहाँ पर दोस्तों हम लोग CBT को यूज करेंगे, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी को यूज करेंगे। CBT के अंदर एक तो कॉग्निशन के ऊपर काम होना है और दूसरा किसके ऊपर काम होना है, बिहेवियर के ऊपर। तो बिहेवियर के ऊपर वर्क करने के लिए ये जो एस्केपिज्म हम कर रहे हैं, हमें इस एस्केपिज्म को रोकना पड़ेगा। अगर आप लगातार एस्केप करते रहोगे तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको इससे फ्री नहीं कर सकती। तो हमें अपने एस्केपिज्म को हटाना पड़ेगा, हमें अपने कमरे को छोड़ना पड़ेगा, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ना पड़ेगा, आँगन में आना पड़ेगा, गली में आना पड़ेगा, रोड पे जाना पड़ेगा। तो हम अपने इस एस्केपिज्म को हम क्या करना पड़ेगा, हमें बंद करना पड़ेगा। मैक्सिमम हमें एक्सपोजर पे जाना पड़ेगा, जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा हम एक्सपोज करें। हम रोड पे जाएँ, गाड़ी चलाएँ, जितनी भी रोड्स हैं उन रोड्स के ऊपर हम अपने आप को एक्सप्लोर करने की कोशिश करें, जितनी भी हमारे आसपास ऑप्शंस अवेलेबल है। तो एक तो हम अपने इस एस्केपिज्म को क्या करें, हटाएँ। तो पहला तो हमारा बिहेवियर के ऊपर वर्क। दूसरा जो हम इस थॉट को जो जनरलाइज कर रहे हैं ना, दूसरा, हम इस थॉट को जो जनरलाइज कर रहे हैं, अपने आप को बार बार ये बताना कि ये क्या है, ये एक जनरलाइजेशन है। मेरे जो चाचा जी के साथ में जो एक्सीडेंट हुआ उसके कुछ अलग कारण थे, कुछ अलग सिचुएशंस क्रिएट हुई थी जिसके कारण उनके अंदर वो एक्सीडेंट हुआ था, उनके साथ में वो एक्सीडेंट से मिले थे। मेरे साथ में वो सिचुएशंस नहीं है, उनका मामला अलग है, मेरा मामला अलग है। सिर्फ ये पैटर्न मैच होने से मेरा एक्सीडेंट नहीं होने वाला। ऐसे तो मान लो कि जिनकी दो सेम सरनेम यूज करते हैं तो उसका भी हो जाएगा, जिनका नाम सेम लेटर से स्टार्ट होता है, अच्छा उसका एस से स्टार्ट होता तो मेरा एस से स्टार्ट होता तो मेरा भी हो जाएगा। ऐसा नहीं है, ये पैटर्न्स मैच कर रहे हैं, हम इसको क्या कर रहे हैं, अपने ऊपर जनरलाइज कर रहे हैं। तो अपने आप को ये हमें बार बार बताना पड़ेगा कि मैं इस थॉट को क्या कर रहा हूं, अपने ऊपर जनरलाइज कर रहा हूं। हमें अपने आप को बताना पड़ेगा ये एक जनरलाइज थॉट है, ये एक काल्पनिक थॉट है, ये एक इमेजिनरी थॉट है। एक चीज तो ये हमें करनी है, मतलब अपने कॉग्निशन को सही करना है, सीबीटी को यूज करना है। दूसरा, हमें हमारे बिहेवियर, हमारे एक्शन को भी ठीक करना है। एक्शन को मतलब अगर आप अपने आप को ये बता रहे हो कि ये जनरलाइज थॉट है, ये जनरलाइज थॉट है, लेकिन आपका बिहेवियर ऐसा रह रहा है कि आप अभी भी एस्केप कर रहे हो, तो आपका माइंड इसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा कि ये एक जनरलाइज थॉट है, ये एक काल्पनिक थॉट है। माइंड आपका एक्सेप्ट करता है जब आप उस चीज के ऊपर एक्शन शो करते हो। आपका माइंड नेगेटिव को क्यों एक्सेप्ट कर रहा है, आपका माइंड इस चीज को क्यों एक्सेप्ट कर रहा है कि मेरा भी एक्सीडेंट हो जाएगा, क्योंकि आपने एक्शन शो किया, आप लगातार क्या कर रहे हो, एस्केप कर रहे हो। इस एस्केपिज्म की वजह से आपके माइंड को, इस थॉट को क्या मिल जाती है, एनर्जी मिल जाती है, और आपके माइंड में ये थॉट क्या बन जाता है, मजबूत बन जाता है, स्ट्रांग बन जाता है। तो हमें एस्केपिज्म नहीं करना, अपने आप को एक तो ये बताना है कि ये एक जनरलाइज थॉट है, ये काल्पनिक विचार है, और मुझे एस्केपिज्म नहीं करना, मुझे कंटिन्यूसली क्या करना है, एक्सपोज करना है अपने आप को, हर एक सिचुएशन में अपने एक्सपोजर को बढ़ाना है। तो ये तरीका यूज करके हम क्या करते हैं, इस थॉट को धीरे धीरे क्या कर लेते हैं, कम कर लेते हैं। इसके ऊपर ये सीबीटी की प्रॉपर प्रैक्टिस है। अगर अपन इसको यूज करते हैं तो हम हमारे डर को पूरी तरह से खत्म कर लेते हैं, हमारे फियर को पूरी तरह से खत्म कर लेते हैं, और ये जो थॉट्स की ओवर थिंकिंग चल रही है ना, इस ओवर थिंकिंग को भी हम क्या कर लेते हैं, पूरी तरह से खत्म कर लेते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने सीबीटी के ऊपर पूरा एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक कोर्स लॉन्च किया है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप उस कोर्स को अपने अंदर इंस्टॉल करके ये जो सीबीटी की प्रैक्टिस है आप बहुत अच्छे से सीख सकते हो। जो उसका बेसिक फंडामेंट है उसको आप बहुत अच्छे से सीख सकते हो, A to Z about CBT उसको आप बहुत अच्छे से सीख सकते हो और अपने आप को साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से पूरी तरह से दूर कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों, हमारे दिमाग को मजबूत करने के लिए और दिमाग को जितनी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं उन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से बचाने के लिए हमने प्राकृतिक पदार्थों से बना एक Drk mind tonic लॉन्च किया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ये आपको अनिद्रा में, ओवरथिंकिंग में, डिप्रेशन में, एंजाइटी में, पैनिक में काफी हेल्प करता है। आप उसको यूज कर सकते हो और अपने आप को इन सब चीजों से फ्री कर सकते हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।